नमस्कार दोस्तों, रोचक जानकारी में आपका स्वागत है। धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा कौन नहीं चाहता कि उस पर बनी रहे। श्री कृष्ण कहते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति अपने घर की इन चीज़ों को किसी को भी देता है तो उस पर से माँ देवी लक्ष्मी की कृपा हमेशा के लिए हट जाती है। सब जानते हैं कि धन की देवी माँ लक्ष्मी अगर एक बार किसी से रुष्ट हो जाती है तो उसका घर छोड़कर चली जाती है। लक्ष्मी हर कोई चाहता है कि उसके घर में धन, संपदा, पैसा, गहना सभी खूब बना रहे। तो उसके लिए आपको श्री कृष्ण द्वारा बताई गई इन सभी चीज़ों का दान नहीं करना है। पहली चीज़ जो आपको कभी किसी को नहीं देनी है वो है घर में रह रही स्त्री के गहने। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी स्त्री के गहने, मंगलसूत्र, पायल, बिछिया कभी भी किसी को दान देते हैं या फिर इनको उधार देते हैं, कुछ भी देते हैं, तो उससे धन की देवी माँ लक्ष्मी नाराज़ हो जाती है, क्योंकि माना जाता है कि गहनों में माँ लक्ष्मी का वास होता है। इसलिए स्त्री को गहने चढ़ाए जाते हैं, क्योंकि स्त्री को लक्ष्मी स्वरूप माना जाता है। इसलिए धन की देवी माँ लक्ष्मी स्वरूप गहनों को आपको कभी भी किसी को नहीं देना है। दूसरी चीज़ जो आपको कभी किसी को नहीं देनी है वो है रिश्ते में पैसा। कहा जाता है कि कभी किसी भी रिश्ते में जब पैसा आ जाता है तो उस रिश्ते में फूट पड़ जाती है। इसलिए किसी भी रिश्ते में कभी भी पैसा नहीं देना चाहिए। रिश्तेदारी को प्यार और मोहब्बत से सींचना चाहिए, ना कि पैसे से। पैसे को कभी किसी रिश्ते में नहीं देना चाहिए। इस चीज़ का भी आपको बहुत अधिक ध्यान रखना है। तीसरी चीज़ जो आपको कभी किसी को नहीं देनी है वो है जब शाम के समय दोनों समय मिल रहे होते हैं, सूर्यास्त का समय होता है, उस समय आपको अपने घर से दूध दही खाने का दान नहीं करना है। ये आपको ध्यान रखना है। खाना अगर देते भी हैं तो दूध दही का बिल्कुल भी दान ना करें। इस चीज़ को आपको बहुत अधिक ध्यान रखना है, क्योंकि ऐसा करने से भी धन की देवी माँ लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। तो इसका भी आपको भूल कर भी दान नहीं देना है। चौथी चीज़, माना जाता है कि झाड़ू माँ लक्ष्मी का स्वरूप होता है, तो आपको कभी भी अपने घर की झाड़ू कभी किसी को नहीं देनी है। अगर आप अपनी झाड़ू किसी को देते हैं तो माना जाता है कि माँ लक्ष्मी आपसे नाराज़ हो जाती है और आपका घर छोड़कर चली जाती हैं। इसलिए कभी भी अपने घर की झाड़ू को किसी को भी ना दें।
पांचवी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है कि कभी किसी को ना दें, वो है अपने किचन में यूज़ होने वाला चकला, बेलन और तवा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप चकला, बेलन और तवा कभी भी किसी को देते हैं, इससे भी माँ देवी लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं और लक्ष्मी की कृपा आप पर से हट जाती है। तो आज मैंने आपको ये कुछ चीज़ें बताई हैं जो आपको कभी किसी को नहीं देनी है। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद।